नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं penny Stocks के बारे में। कई सारे कमेंट्स आ रहे थे कि कुछ ऐसे पेनी शेयर बताएं जो कि Trident, TTML या कुछ ऐसे शेयर्स के बारे में, जैसे कि हैवेल्स इंडिया का नाम आप लोगों ने सुना है, बजाज फाइनेंस का नाम आप लोगों ने सुना है, जो कि इतने ज़्यादा Multibagger बन गए पेनी शेयर्स से। तो दोस्तों, कुछ ऐसे ही क्वालिटी Stocks जो हैं रिसर्च करके हम लोग आप लोगों के लिए लेके आए हैं। जो ये शेयर्स हैं दोस्तों, इनका जो करंट मार्केट प्राइस है चालीस रुपये से ये शेयर सस्ते हैं और एक शेयर के अंदर तो FII ने भी Investment कर रखी है। सबसे खास बात दोस्तों इन शेयर्स के बारे में ये है, ये पेनी शेयर्स हैं, इनका हाई पोटेंशियल है ग्रो करने के लिए, यानी कि ग्रोथ इनकी ज़बरदस्त हो सकती है। और जो सबसे खास बात वो है वो ये है दोस्तों कि डेट बराबर जीरो वाले ये शेयर्स हैं। लेकिन दोस्तों पेनी शेयर्स के बारे में आप लोगों को बताने से पहले आप लोगों को एक वार्निंग दे दूं कि पेनी शेयर्स में आप लोगों को Investment सोच समझ के ही करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे डाउनसाइड रिस्क भी रहता है। एक चीज़ और बताना चाहूँगा दोस्तों, इसी तरह के शेयर मार्केट के लेटेस्ट VIDEOS के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो पेनी शेयर के अंदर सबसे पहले जो चीज़ आप लोगों को चेक करनी चाहिए वो ये चेक करनी चाहिए कि क्या ये पेनी शेयर शेयर मार्केट में ट्रेड होता है कि नहीं होता है, और अगर ट्रेड होता है तो वॉल्यूम एनालिसिस आप लोगों को ज़रूर करनी चाहिए। अब आप पूछेंगे कि वो क्यों, तो क्यों इसलिए दोस्तों कि अगर कोई शेयर शेयर मार्केट में ज़्यादा ट्रेड नहीं होता है तो उस शेयर को बाय करने में तो आप लोगों को ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं होगी, लेकिन उस शेयर को बेचने में आप लोगों को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होगी। तो ये चीज़ आप लोगों को चेक कर लेनी चाहिए कि शेयर इस पेनी शेयर में कितना वॉल्यूम ट्रेड होता है और बाय और सेल करने में कोई मुश्किल तो नहीं होती। तो जो दोस्तों पहला शेयर है इसका आप लोग अगर ये वॉल्यूम देखेंगे पिछले एक महीने का तो आप लोगों को नज़र आएगा कि अच्छी खासी ट्रेडिंग इस शेयर के अंदर होती है। अब जो सबसे खास चीज़ होती है दोस्तों, चाहे कोई भी कंपनी हो, उस कंपनी का रेवेन्यू जनरेशन कितना है, वो कंपनी प्रॉफिट कितना जनरेट करती है, ये चीज़ें मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों को दिखाता हूँ। और वो इसलिए क्योंकि चाहे कोई भी कंपनी हो, आप ये अपना ही एग्जाम्पल आप लोग ले लीजिए, जब आप लोग खुद कुछ रेवेन्यू जमा करेंगे या रेवेन्यू कमाएंगे तभी उसका कुछ हिस्सा नेट प्रॉफिट में जा पाएगा। अगर आपकी अर्निंग ही जीरो रहेगी या अर्निंग ही नेगेटिव में रहेगी तो आप लोगों का नेट प्रॉफिट भी ने-, नेगेटिव ही रहेगा। तो दोस्तों इस छोटी सी कंपनी का रेवेन्यू देख लीजिए, 2020 में तिरानवे करोड़ रुपए का और 2021 में एक सौ बावन करोड़ रुपए का। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट कंपनी का जो कि 2020 में एक करोड़ रुपए का था, इंक्रीज़ होके 2021 में 10 करोड़ रुपए का हो गया। अगर आप लोग देखें दोस्तों तो यहाँ पे पहले ये डाउनफॉल दिखाई दिया, उसके बाद फिर से रिकवरी शेयर के अंदर दिखाई दी है। शेयर मार्केट में एक और चीज़ चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी कंपनी के बारे में, वो होता है शेयर होल्डिंग पैटर्न। क्योंकि दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें बताता है इस शेयर के अंदर किस कैटेगरी ने कितना Investment किया है। तो प्रमोटर के पास यहाँ पे मैक्सिमम शेयर है 65 परसेंटेज और बाकी बचे हुए शेयर 34 परसेंटेज पब्लिक के पास हैं। तो यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टिंग बिल्कुल भी नहीं है, चाहे वो FII हो चाहे वो DII हो। तो दोस्तों कंपनी का नाम है राजो इंजीनियर्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, राजो इंजीनियर्स लिमिटेड इस कंपनी का नाम है। ट्वेंटी फोर रुपीज़ और फिफ्टी पैसे के करीब ये शेयर ट्रेड हो रहा है प्रीवियस ट्रेडिंग डे के दिन। दोस्तों आप लोगों को एक और चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, ओमिक्रॉन जो कि कोविड का ही एक वेरिएंट है, ये जो ओमिक्रॉन है अभी काफ़ी ज़्यादा इंडिया में भी फैल रहा है। इसकी वजह से शेयर मार्केट के अंदर आप लोगों को सोमवार के दिन भी नेगेटिविटी देखने के लिए मिल सकती है। तो आप लोगों को बाय ऑन डिप्स के मेथड भी आप लोग अपना सकते हैं। एकदम जाके सारी Investment ना करें स्टैगरिंग मैनर में, यानी कि धीरे-धीरे Investment करने से आप लोगों को benefit होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो चौबीस रुपये के करीब दोस्तों ये शेयर ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों इस कंपनी ने पिछले कुछ सालों के दौरान 426% के रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर के लिए बना के दिए हैं। लेकिन आप लोग एक चीज़ देखेंगे, पैनी शेयर होने की वजह से इस कंपनी ने अपने ऑल टाइम हाई तक बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर के लिए बना के दिए थे। उसके बाद यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डाउनफॉल देखने के लिए मिली ड्यू टू कोविड 2020 में, और 2020 के बाद इस शेयर के अंदर रिकवरी भी यहाँ पे दोस्तों अच्छी खासी दिखाई दी है। तो चलिए दोस्तों, राजो इंजीनियर्स लिमिटेड जो कंपनी है, ये कंपनी करती क्या है? प्लास्टिक के एक्सट्रूजन मशीनरी की मैन्युफैक्चरिंग करती है, डिज़ाइन करती है, जिस तरह से कस्टमर्स को चाहिए कस्टमर्स को पूरे के पूरे सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। तो राजो इंजीनियर्स लिमिटेड दोस्तों एक सौ उनचास करोड़ रुपए का यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 20% का और रिटर्न ऑन इक्विटी 14 परसेंटेज का है। फेस वैल्यू एक रुपए की है और प्रॉफिट ग्रोथ 145 प्रतिशत की, सेल्स ग्रोथ 58 परसेंटेज की और डेट जीरो करोड़ रुपीस का है। यानी कि दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल आंकड़े बहुत ही ज़बरदस्त हैं और डेट बराबर जीरो वाला ये पैनी शेयर है जो कि शेयर होल्डर की लॉटरी फ्यूचर में लगा सकता है। प्रॉफिट ग्रोथ 11 करोड़ रुपए, नेट एनुअल प्रॉफिट 10 करोड़ और फ्री कैश फ्लो 14 करोड़ रुपए के हैं। दोस्तों इस शेयर के अंदर एक चीज़ मैं कहूँ तो सर्वगुण संपन्न ये शेयर हैं, ये पैनी शेयर है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों दूसरी कंपनी के बारे में। दूसरी कंपनी के अंदर दोस्तों अगेन जब वॉल्यूम हम लोगों ने चेक किया तो वॉल्यूम जो है ट्रेडिंग अच्छी खासी होती है। यस्टरडे, यस्टरडे नहीं कहूँगा, प्रीवियस ट्रेडिंग डे को 76% की डिलीवरी उठाई गई। वहाँ पे देख लीजिए उससे एक दिन पहले 43, एक वीक का एवरेज 64 और एक मंथ का एवरेज 62% का, यानी कि शेयर को खरीदने में और बेचने में आपको कोई मुश्किल नहीं होगा जब तक कि यहाँ पे कोई अपर सर्किट या लोअर सर्किट ना लगे, यानी कि ट्रेडिंग शेयर के अंदर अच्छी खासी होती है। रेवेन्यू, अब कंपनी का रेवेन्यू देख लीजिए 2020 में 12 करोड़ रुपए और 2021 में 20 करोड़ रुपए, तो कंपनी का रेवेन्यू भी अच्छा जनरेट हुआ है। उसके बाद दोस्तों नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट भी देख लीजिए 2020 में 8 करोड़ रुपए का और 2021 में 12 करोड़ रुपए का, यानी कि कंपनी ने काम किया है और कंपनी ने ग्रोथ करके दिखाई है रेवेन्यू के अंदर और नेट प्रॉफिट के अंदर। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न, जैसे कि मैंने कहा था FII ने भी इस पैनी कंपनी के अंदर 0.37% की शेयर होल्डिंग बना रखी है। भले ही ये शेयर होल्डिंग नामात्र की हो, लेकिन कुछ तो ये इंडिकेट करता है कि कंपनी के अंदर कुछ तो ऐसी चीज़ें हैं जो कि पॉजिटिव होने वाली हैं। दोस्तों साथ में एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे प्रमोटर के पास 75% की शेयर होल्डिंग है और पब्लिक के पास 24% की शेयर होल्डिंग है। तो शेयर होल्डिंग इस कंपनी का अच्छा खासा है, अट्रैक्टिव है। कंपनी का नाम है दोस्तों Coral India Finance and Housing Limited. अब इस कंपनी के नाम से ही जैसे आप लोगों को पता लग रहा है, दो सेगमेंट में दोस्तों ये कंपनी काम करती है, कंस्ट्रक्शंस के बिजनेस में और maintenance of properties and investment. यानी कि जिस तरह से दोस्तों हाउसिंग कंपनियां जो हैं काम करती हैं, उसी तरह से ये पैनी शेयर भी काम करता है, छोटी कंपनी भी काम करती है, कंस्ट्रक्शंस का काम, डेवलपमेंट का काम और maintenance of properties and investment. इस छोटी सी कंपनी के आंकड़े आप लोगों को बताना चाहूँगा। मार्केट कैपिटलाइजेशन एक सौ सत्तावन करोड़ रुपए का, आर ओ सी ई तेरह प्रतिशत का और रिटर्न ऑन इक्विटी दस प्रतिशत के करीब है। Debt free दोस्तों ये कंपनी है, फेस वैल्यू दो रुपए की और सबसे खास बात है इसकी डिविडेंड यील्ड भी देख लीजिए one point two nine percentage की है। प्रॉफिट ग्रोथ 97 परसेंटेज और सेल्स ग्रोथ 63 परसेंटेज की है। Profit after tax 15 करोड़ रुपीस और नेट एनुअल प्रॉफिट 13 करोड़ रुपीस का है। यानी कि दोस्तों ये जो कंपनी है ज़बरदस्त काम कर रही है, आंकड़े इस कंपनी के अच्छे हैं और कंपनी जो कि पिछले ट्रेडिंग डे में लगभग तीन प्रतिशत का डाउनफॉल दिखाई दे रहा था, इस कंपनी ने पिछले एक साल के दौरान 59 परसेंटेज के रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर के लिए बना के दिए हैं। तो दोस्तों ये जो दो शेयर हैं चालीस रुपये से सस्ते share, upper circuit lower circuit यहाँ पे अभी लग नहीं रहे हैं, इनको ईजीली आप लोग ट्रेड कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकते हैं। इनके फंडामेंटल्स आप लोगों को मैंने बताए और फाइनेंशियल आंकड़े भी आप लोगों को हमने यहाँ पे बताए। अच्छे खासे इनके आंकड़े हैं, अच्छे खासे रिजल्ट्स हैं और रिटर्न भी कंपनियों ने अच्छे दिए हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में यही दो शेयर्स आप लोगों को बताने थे। साथ ही साथ दोस्तों डिस्क्रिप्शन में Upstox, Zerodha, Angel One, aliceblue and Profitmart के लिंक दिए गए हैं। सभी के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें सभी की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।